नमस्कार दोस्तों, आइए एक बार फिर से डिस्कस करते हैं बायोलॉजी के कुछ इम्पॉर्टेंट प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो आने वाले हिमाचल प्रदेश के टीजीटी मेडिकल एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं। इसके साथ ही अगर आप नीट, नेट, सेट या फिर केवीएस और एनवीएस के टीचिंग एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें भी ये क्वेश्चंस आपको ज़रूर हेल्प करने वाले हैं। बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज के क्वेश्चंस जो हैं टॉपिक एवोल्यूशन से। पहला क्वेश्चन है approximate age of earth in million years is. Option हमारे पास चार दिए गए हैं। सीधा सा आंसर इसका है 4600 मिलियन ईयर्स। अगर ये बिलियन में दिया होता तो ये होता 4.6 बिलियन ईयर्स, ठीक है। ये है एज ऑफ अर्थ, और अर्थ के साथ साथ ही सोलर सिस्टम की अगर अप्रॉक्सीमेट एज बताई जाए तो वो भी 4.6 बिलियन या 4600 मिलियन ईयर्स मानी गई है, ठीक है। और अगर यूनिवर्स की अगर हम बात करें कि यूनिवर्स की उत्पत्ति कब हुई, यूनिवर्स कब अस्तित्व में आया, तो वो था 15.20 बिलियन ईयर्स, बिलियन ईयर्स, ठीक है। और अगर लाइफ की बात करें कि when life was originated on earth, तो it is about 4 billion year, 4 billion year या 4000 मिलियन साल पहले, ठीक है। इस क्वेश्चन से ये दो तीन क्वेश्चंस जो पूछे जाते हैं, मेन क्वेश्चन अगर एज ऑफ अर्थ का पूछा है तो यहाँ से important life of, age of life on earth वो भी यहाँ पर पूछा जा सकता है। ध्यान ये रखना है कि मिलियन में पूछा है या बिलियन में पूछा है। मिलियन में सिक्स ज़ीरो, सॉरी बिलियन और मिलियन में क्या डिफरेंस है? Thousand, million and billion. Thousand में तीन ज़ीरो होती है, मिलियन में सिक्स ज़ीरो होती है और बिलियन में नाइन ज़ीरोज़ होती हैं। ओके, नेक्स्ट हम देखते हैं ए बायोजेनेसिस इज. ये ए बायोजेनेसिस क्या होता है, ठीक है। ए बायोजेनेसिस का मतलब origin of life from non living organism, origin of microbes from living organism, या स्पॉन्टेनियस जनरेशन, या origin of microbes and viruses. तो ए बायोजेनेसिस का मतलब होता है नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म तो नहीं होंगे। नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म अपने आप में क्या है, ये लाइफ को दर्शाता है कि वो कभी जिंदा रहे होंगे, ठीक है। Origin of life from non living organism ऐसा तो नहीं हो सकता, क्योंकि ये क्या है, ए बायोजेनेसिस, ठीक है। A without bio life genesis पैदा होना, बिना लाइफ से किसी ऐसे मैटर से जिसकी लाइफ पहले से नहीं थी, वहाँ से लाइफ का प्रोडक्शन होना, that is abiogenesis. Origin of microbes from living organism, ये भी नहीं हो सकता। इट इज़ स्पॉन्टेनियस जनरेशन, कि कहीं से भी जो लाइफ है वो निकल सकती है। तो इसी एबायोजेनेसिस को, इसका थर्ड ऑप्शन सही है एबायोजेनेसिस का, इसको डिस्कस करते हैं। स्पॉन्टेनियस जनरेशन, ठीक है, एबायोजेनेसिस को ही स्पॉन्टेनियस जनरेशन कहा जाता है, कहीं से भी कभी भी, ठीक है, और इसी को ही ऑटोजेनेसिस भी कहा जाता है, ऑटोजेनेसिस, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि जो लाइफ है वो नॉन लिविंग मैटर से स्पॉन्टेनियसली, मतलब कभी भी कहीं भी, ठीक है, बन सकती है। तो ये क्या है, स्पॉन्टेनियस जनरेशन है, एबायोजेनेसिस है, ऑटोजेनेसिस है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि किसने एबायोजेनेसिस की जो थ्योरी है वो इंट्रोड्यूस की थी, तो एबायोजेनेसिस की जो थ्योरी है वो इंट्रोड्यूस की थी अनेक्सीमेंडर ने, अनेक्सीमेंडर। और एबायोजेनेसिस को और किन किन लोगों ने सपोर्ट किया, कौन कौन से साइंटिस्ट थे जिन्होंने सपोर्ट किया, तो इनमें जो मेन नाम आते हैं वो पहला नाम आता है एरिस्टोटल का, एरिस्टोटल का, दूसरा आता है प्लेटो का, तीसरा आता है ल्यूवेनहॉक का, ल्यूवेनहॉक का, ठीक है। लेकिन ल्यूवेनहॉक के केस में कुछ डिफरेंस है। अभी हम देखते हैं कि एबायोजेनेसिस का मतलब यहाँ पे एज एन एग्जाम्पल क्या है। आ, ये मान लिया जाता है कि जो फ्रॉग्स हैं वो मड से निकलते हैं, मड से बनते हैं। हमारे सिर की जो जुएँ होती हैं या कभी होती थी, उनको आ, उनका जो बनना होता है वो ह्यूमन के स्वेट से होता है, पसीने से उनका फॉर्मेशन होती है। जो मक्खियाँ हैं सड़े हुए मीट के ऊपर, वो सड़े हुए मीट से ही बनती हैं, ठीक है। तो ये स्पॉन्टेनियस जनरेशन की बात है, आ, इसी को एबायोजेनेसिस भी कहा जाता है। तो एरिस्टोटल और प्लेटो ने तो इसी तरह से इसको एक्सेप्ट कर लिया, ले, लेकिन ल्यूवेनहॉक ने कहा कि ये जो स्पॉन्टेनियस जनरेशन है ये मैक्रो ऑर्गेनिज्म के लिए नहीं है। मैक्रो ऑर्गेनिज्म स्पॉन्टेनियस जनरेशन से पैदा नहीं होते हैं, लेकिन जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो ज़रूर ल्यूवेनहॉक ने सिर्फ माइक्रो ऑर्गेनिज्म के लिए एबायोजेनेसिस की थ्योरी को सपोर्ट किया। इसके बाद एक और साइंटिस्ट आते हैं, वो हैं लुइस पाश्चर, वो हैं लुइस पाश्चर। और लुइस पाश्चर ने क्या कहा, लुइस पाश्चर ने कहा कि ना तो मैक्रो ऑर्गेनिज्म और ना ही माइक्रो ऑर्गेनिज्म। ये ए बायोजेनेसिस जेनेसिस की जो थ्योरी है, इसको कम्प्लीटली डिस्कार्ड अगर किसी ने किया तो वो थे लुइस पाश्चर। और एक एक्सपेरिमेंट आप देखते होंगे जिसको कहा जाता है swan neck flask test. Swan neck flask test. ये स्वान नेक फ्लास्क टेस्ट जो है वो किसने किया था? लुइस पाश्चर ने किया था। ठीक है, तो इन्होंने completely with an example with an experiment जो है वो डिस्कार्ड कर दिया था थ्योरी ऑफ ए बायोजेनेसिस को। ठीक है, इसके अलावा भी इस अर्थ पे लाइफ के ओरिजिन की बहुत सारी थ्योरीज हैं। कुछ एक थ्योरीज जो एग्जाम में पूछी जा सकती हैं, जो ज़रूरी हैं, उनको डिस्कस करते हैं। जैसे पहली थ्योरी है theory of special creation. Theory of special creation कि भगवान जो है उन्होंने ही सब कुछ बनाया है, या बाइबल में देखा जाएगा तो छः दिन में आदम और ईव की वजह से जो लाइफ की ओरिजिनेशन होती है वो उस तरह से होती है। तो स्पेशल क्रिएशन जो है ये किसने दी? फादर स्वारेज ने दी थी। फादर स्वारेज, स्वारेज, फादर स्वारेज ने स्पेशल क्रिएशन की थ्योरी दी थी, जिसमें भगवान का रोल जो है वो बीच में आता है। दूसरी है थ्योरी ऑफ कैटास्ट्रोफिज्म। कैटास्ट्रोफिज्म, यहाँ पर जो भी लाइफ नई बन रही है अर्थ के ऊपर, वो कहाँ से बन रही है? कोई ना कोई कैटास्ट्रोफी जो है वो आती है। कैटास्ट्रोफी का मतलब क्या है? कोई एक भयानक आपदा आती है, जैसे आ, बहुत भयानक सुनामी आ जाएगी, भूकंप आ जाएगा, या हम कहते हैं कि जुरासिक पीरियड में जो मेट्रॉइड हैं वो टकरा गए थे धरती से, जिसकी वजह से जितने भी डायनासोर्स और उनके जो इन्वायरमेंट है वो ख़त्म हो गया था और उसकी वजह से फिर नए लाइफ जो है वो यहाँ पर ओरिजिनेट हुई। तो ये थ्योरी ऑफ कैटास्ट्रोफिज्म में आता है। और थ्योरी ऑफ कैटास्ट्रोफिज्म इसके जो आ, इसको जो पॉस्टुलेट किया था वो पॉस्टुलेट किया था कुवियर ने, और यही कुवियर जो है इनको फादर ऑफ मॉडर्न पेलियोन्टोलॉजी यानी father of modern fossil study study कहा जाता है। अदरवाइज जो फादर ऑफ fossil स्टडी हैं या फादर ऑफ पेलियोन्टोलॉजी हैं उनको लियोनार्डो द विंसी हैं। ठीक है, नेक्स्ट जो थ्योरी है लाइफ से रिलेटेड वो है cosmozoic theory. Cosmozoic theory, cosmozoic theory, और ये थ्योरी दी थी रिचर ने, R I C H T E R, Richter ने ये थ्योरी दी थी कॉस्मोजोइक थ्योरी।
इस थ्योरी में का आ, क्या एक आ, कहा गया है इस थ्योरी में रिचर के द्वारा कि लाइफ जो है वो दूसरे प्लैनेट से अर्थ में आई। अर्थ में पहले से लाइफ नहीं थी, लेकिन यहाँ पर जो लाइफ आई वो दूसरे प्लैनेट से आई और किस फॉर्म में आई, in the form of cosmic dust या फिर जो मेटेरॉइड हैं उनमें जो लाइफ है वो इस अर्थ पे आई और फिर बाद में यहाँ पे फ्लरिश हो गई। ये कॉस्मोजोइक थ्योरी है। एक ऐसी ही सेम थ्योरी है जिसको बोलते हैं theory of panspermia. Theory of panspermia बहुत बार लाइफ क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ये किसने दी है? अरहेनियस ने दी है, अरहेनियस। और ये भी सेम वही है कि यहाँ पर भी जो लाइफ है वो दूसरे प्लैनेट से आती है, लेकिन किस फॉर्म में आती है? यहाँ पे स्पोर की फॉर्म में दूसरे प्लैनेट से आती है। तो पैनस्पर्मिया में स्पोर की फॉर्म में लाइफ दूसरे प्लैनेट से आती है, जबकि कॉस्मोजोइक थ्योरी का ये मानना है कि जो लाइफ है अर्थ में वो दूसरे प्लैनेट से आई है, but in the form of cosmozoic dust, ठीक है, धूल की फॉर्म में या तो जो मेटेरॉइड गिरते हैं उनकी फॉर्म में या उनमें जो फॉर्म होके है यहाँ पर आती है, ठीक है। लेकिन इन सब थ्योरीज में कोई ना कोई आ, जो क्या कहेंगे कोन्स, प्रोस एंड कोन्स का कोन्स, नेगेटिव इम्पैक्ट्स या आ, कोई ना कोई लूप होल्स जो हैं वो कहीं ना कहीं नज़र आते ही हैं। तो एक जो सबसे ज़्यादा वेल एक्सेप्टेड थ्योरी है वो है मॉडर्न थ्योरी। मॉडर्न थ्योरी, इसी थ्योरी को हम थ्योरी ऑफ chemical evolution भी बोलते हैं, ठीक है। और ये chemical evolution A I Oparin ने दी थी और अलग से हाल्डेन ने भी दी थी, हल्डेन ने भी दी थी, हल्डेन ने, ठीक है। तो ओपेरॉन ने 1923 में दी ये और हल्डेन ने अलग से फिर ये 1928 में दी दी दे दी। दोनों को नहीं पता है कि ये एक ही थ्योरी को पॉस्टुलेट कर रहे हैं। और बाद में चलकर ये जो मॉडर्न थ्योरी या थ्योरी ऑफ chemical evolution है इसको ओपेरन एंड हेल्डने थ्योरी भी कहा गया, ठीक है। और ए आई ओपेरन की एक बुक है origin of life, ठीक है, उसमें इन्होंने इस chemical evolution की थ्योरी को डिस्कस किया था। बेसिकली chemical evolution की थ्योरी ये कहती है कि जब भी लाइफ का ओरिजिनेशन यहाँ पे हुआ है, जब भी लाइफ यहाँ अर्थ पे ओरिजिनेट हुई है, तो there were some environmental factors जिन्होंने सपोर्ट किया कि जो केमिकल्स वहाँ पर हैं, जो मॉलिक्यूल्स वहाँ पर हैं, वो एक दूसरे के साथ रिएक्ट करते रहें, रिएक्ट करते रहें, फिर थोड़े organic molecules, simple organic molecules बनाए, देन कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स बनाए, फिर वो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स जो हैं वो मैक्रो मॉलिक्यूल्स बनाए और अल्टीमेटली छोटे छोटे माइक्रोब्स और उसके बाद आज तक का जो evolution हुआ है वो सब होता है। ठीक है, तो ये मॉडर्न थ्योरी ऑफ लाइफ है, origin of life है, जिसको chemical evolution theory भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कोएसर्वेट्स आर। ओके, कोएसर्वेट्स जो हैं ये वर्ड भी हमें कहाँ पर देखने को मिलता है? अभी हम डिस्कस कर रहे थे मॉडर्न थ्योरी है ना, थ्योरी ऑफ chemical evolution को हम डिस्कस कर रहे थे, उसी थ्योरी में हमें ये कोएसर्वेट टर्म जो है वो देखने को मिलती है। हम ये डिस्कस कर रहे थे कि there were some environmental factors which supported the formation of uh, simple uh, biomolecules and then complex biomolecules which ultimately uh, give rise to microorganism and then complex organism. ये हमने अभी तक डिस्कस किया। लेकिन ये कोएसर्वेट्स जो हैं इनकी बात यहाँ पर करें तो ये क्या होते हैं, कोलाइडल सस्पेंशन होते हैं। कैसे होते हैं उसको देखते हैं। जो प्रिमिटिव अर्थ एटमॉस्फेयर था, जो प्रिमिटिव अर्थ का एटमॉस्फेयर था वहाँ पे अबंडेंटली प्रेजेंट थे हमारे पास कार्बन, हाइड्रोजन और नाइट्रोजन। कार्बन, हाइड्रोजन और नाइट्रोजन और ऑक्सीजन जो है यहाँ पे हमारे पास फ्री फॉर्म में प्रेजेंट नहीं थी। ऑक्सीजन फ्री फॉर्म में प्रेजेंट होने का मतलब जैसे हम आजकल मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन की बात करते हैं वैसे मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन प्रेजेंट नहीं थी। It was bound in the form of water और ओशन में ये अबंडेंटली प्रेजेंट थी। इसके अलावा कार्बन, हाइड्रोजन और नाइट्रोजन थे। अब ये हाइड्रोजन जो है ये इन बाकी से ज़्यादा रिएक्टिव है, तो ऑफ कोर्स ये हाइड्रोजन जो है इनके साथ इनको रिड्यूस करके बाकी जो मॉलिक्यूल, जो एटम्स या मॉलिक्यूल्स हैं उनको रिड्यूस करेगा और या तो साइनोजन की फॉर्मेशन करेगा, सी एन साइनोजन की फॉर्मेशन करेगा या अमोनियम की फॉर्मेशन करेगा या फिर और क्या है, वाटर मॉलिक्यूल तो है ही है। ठीक है, तो ये साइनोजन, अमोनियम आयन या जो वाटर मॉलिक्यूल है, इसके अलावा एक और कार्बन जो है वो हाइड्रोजन के साथ मिलकर मीथेन की फॉर्मेशन भी करेगा। ठीक है, ये मीथेन, ये कुछ एक जो मॉलिक्यूल्स हैं ये अबंडेंटली प्रेजेंट हैं और क्योंकि यहाँ पर ऑक्सीजन फ्री फॉर्म में नहीं है, हाइड्रोजन फ्री फ्री फॉर्म में है, तो इसका मतलब क्या है, ये जो प्रिमिटिव अर्थ का एटमॉस्फेयर है ये कैसा है, रिड्यूसिंग इन्वायरमेंट है।
अब इस रिड्यूसिंग इन्वायरमेंट में बहुत सारी रिएक्शंस जो हैं ऑक्सीडो रिडक्शन की वो चलती रहती हैं और उसकी वजह से हमें जो है कुछ सिंपल कंपाउंड्स जो हैं वो नज़र आने शुरू हो जाते हैं धीरे धीरे along the course of time. ठीक है, जैसे aldehydes, sugars, fatty acids, amino acids. तो ये छोटे छोटे जो कंपाउंड्स हैं, छोटे छोटे जो बायोमोलिक्यूल्स हैं, ठीक है, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स हैं, वो हमें नज़र आना शुरू हो जाते हैं। अब मेन क्वेश्चन यहाँ पर है कि एनर्जी कहाँ से मिलती है। तो प्रिमिटिव जो एटमॉस्फेयर है वहाँ पे इन सारी रिएक्शंस के लिए जो एनर्जी है वो या तो वॉल्केनिक इरप्शन से मिल रही है या तो वो लाइटनिंग से मिल रही है, ठीक है, थंडरिंग एंड लाइटनिंग वहाँ से मिल रही है, या यूवी रेडिएशंस जो हैं वो भी इसमें हेल्प कर रही हैं एनर्जी को प्रोवाइड करवाने में। अब ये जो हमने ओपेरन और हाल्डेन का एक्सपेरिमेंट, एक्सपेरिमेंट तो नहीं कहूँगी, जो थ्योरी पढ़ी उसमें हाल्डेन ने कहा hot soup solution, hot soup solution. ये हॉट सूप सॉल्यूशन इसने किस चीज़ को कहा? हॉट सूप सॉल्यूशन उसने कहा ऐसे फ्लूइड को जो उस प्रिमिटिव अर्थ के ओशन में, ठीक है, उस वक्त रिड्यूसिंग एनवायरनमेंट में जब ओशन था वहाँ पे जो फ्लूइड है और उस फ्लूइड में क्या है, ऑर्गेनिक कंपाउंड है, ठीक है, fluid having organic compounds in the primitive ocean, so this fluid was known as hot soup solution. ठीक है, इसी हॉट सूप सॉल्यूशन में ऑक्सीडेशन, रिडक्शन, फिर उन जो मॉलिक्यूल्स बन रहे हैं उससे कंडेंसेशन, और वो जो मॉलिक्यूल बने, ठीक है, उन मॉलिक्यूल्स की पॉलीमराइजेशन होती रही, होती रही, और जो फर्स्ट लिविंग मॉलिक्यूल्स बने, फर्स्ट लिविंग मॉलिक्यूल्स जो बने, फर्स्ट लिविंग मॉलिक्यूल्स जो बने वो कैसे थे, बड़े थे, ठीक है, कौन कौन से यहाँ पर रिएक्शंस हुई, ऑक्सीडेशन रिडक्शन की हुई, कंडेंसेशन की हुई, पॉलीमराइजेशन की हुई, और क्या बने, फर्स्ट लिविंग मॉलिक्यूल्स बने, जो कैसे थे, लार्ज थे, डेंस थे, और कैसे थे, कोलाइडल थे, कोलाइडल पार्टिकल्स थे, ठीक है। तो ये जो सारे पार्टिकल बने इनमें और क्या चीज़ थी, ये लिविंग मॉलिक्यूल्स थे, लेकिन इनमें कोई लिपिड की मेम्ब्रेन नहीं थी, लिपिड मेम्ब्रेन इनमें एब्सेंट थी, और न्यूक्लिक एसिड, न्यूक्लिक एसिड भी इनमें क्या था, एब्सेंट था। तो ऐसे मॉलिक्यूल्स जो फर्स्ट लिविंग मॉलिक्यूल्स थे, जो प्रोटीनेशियस थे, बड़े थे, डेंस थे, कोलाइडल थे, विदाउट लिपिड मॉलिक्यूल और न्यूक्लिक एसिड थे, इन्हीं मॉलिक्यूल्स को इस हेल्डेन ने क्या कहा? को एसर्वेट कहा। ठीक है, इन्हीं को क्या कहा? को एसर्वेट कहा। तो आप देखते हैं कि यहाँ पर क्या-क्या जो ऑप्शंस हैं वो यहाँ पर फिट बैठते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन में दिया गया है पहला लिपोप्रोटीन, तो लिपिड मेम्ब्रेन तो इनमें एब्सेंट थी, ठीक है। Mixture of ammonia, carbohydrates and water, तो ये सिर्फ मिक्सचर नहीं था, ठीक है, ये कैसे थे? प्रोटीनेशियस कंपाउंड थे, प्रोटीनेशियस थे ये, ठीक है। तो कार्बोहाइड्रेट्स अगर आ गए तो वो प्रोटीन्स कैसी हुई, ठीक है। ये क्या है? कोलाइडल सस्पेंशन थे, यस ये कोलाइडल सस्पेंशन थे, कोएसर्वेट्स आर कोलाइडल सस्पेंशन। और ये फैटी एसिड्स और नाइट्रोजनस कंपाउंड तो नहीं है, फैटी एसिड तो एटलीस्ट नहीं है, ठीक है। तो कोएसर्वेट्स यहाँ पर क्या है? कोलाइडल सस्पेंशन है। Coacervates again are the first living molecules which are proteinaceous, which are large, dense colloidal particles without lipid membrane and nucleic acid. Okay, I hope coacervates अब आपको क्लियर हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Life can not originate from inorganic material now because of. अच्छा, ये क्वेश्चन का आंसर तो अब आप भी दे सकते हैं कि आज के ज़माने में इनऑर्गेनिक मटेरियल से, जैसा हम प्रिमिटिव अर्थ के एटमॉस्फेयर में बात करते हैं कि सिर्फ कार्बन, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन, अ, के मिलने से ही जो है वो लाइफ का ओरिजिनेशन हो गया, तो ये जो है आज के टाइम में पॉसिबल नहीं है। क्यों? लो एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर है, क्योंकि ऐसा तो नहीं है, लो एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर नहीं है, इसका एक, अ, क्या कहेंगे ऑप्शन नहीं है। रॉ मटेरियल एब्सेंट है, ऐसा भी नहीं है। हाई डिग्री ऑफ पॉल्यूशन ये भी वेल एक्सेप्टेड नहीं है। लेकिन क्या हाई एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन, हम देखते हैं कि जो प्रिमिटिव अर्थ का एटमॉस्फेयर है वो कैसा है, रिड्यूसिंग है, रिड्यूसिंग है। और ये क्या लिखा है यहाँ पे, हाई एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन, मतलब जो फ्री ऑक्सीजन है वो यहाँ पर प्रेजेंट है। आज के, अ, आज के सिनेरियो में जो एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन है वो बहुत ज़्यादा है, लेकिन जो प्रिमिटिव जब एक्चुअल में, अ, लाइफ का ओरिजिनेशन हुआ था तो वहाँ पर क्या था, रिड्यूसिंग, अ, इन्वायरमेंट था। तो life can not originate from inorganic materials now because of high atmospheric oxygen. Next देखते हैं।
Which compound is very has very important role in prebiotic evolution? Prebiotic मतलब लाइफ के पहले जो भी इवोल्यूशन हुआ, जिसको हम कोएसर्वेट्स तक पढ़ते हैं, वहाँ पे वो कौन सा कंपाउंड है जो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है? तो यस, ये नहीं है, एन ओ नहीं है, एस ओ थ्री नहीं है, वो क्या है, कार्बन और हाइड्रोजन के जो कंपाउंड्स हैं वो मेन रोल प्ले करते हैं। ठीक है, सी एच फोर वैसे यहाँ पर होना था, मीथेन होना था, तो ये जो है मेन रोल प्ले करता है। अमोनियम, ठीक है, मीथेन, वाटर और हाइड्रोजन। नेक्स्ट देखते हैं, most advanced theory of origin of life is that of, is it catastrophic? Catastrophic theory again revise कर लेते हैं। कैटास्ट्रॉफिक थ्योरी किसने दी थी? कुवियर ने दी थी। हेल्डने और ओपेरन ने क्या दी थी? मॉडर्न थ्योरी दी थी, जिसको हम chemical theory of evolution भी कहते हैं। कॉस्मोजोइक थ्योरी रिचर ने दी थी, और स्पॉन्टेनियस जनरेशन की थ्योरी जो है वो अनैक्सीमेन, अनैक्सीमेंडर ने दी थी, और एरिस्टोटल और प्लेटो ने उसको आगे जो है वो सपोर्ट किया था। तो मोस्ट एडवांस्ड कौन सी थ्योरी है, कौन सी वेल एक्सेप्टेड है? It is the theory of Haldane and Oparin, which is modern theory या chemical evolution theory. Next question देखते हैं, possible early source of energy was. Yes, ये भी हमने डिस्कस कर लिया है। एनर्जी का जो अर्ली सोर्स था वो क्लोरोफिल तो नहीं हो सकता, वहाँ पे क्लोरोफिल तो लिविंग ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट होगा ना, तो क्लोरोफिल तो नहीं होगा। कार्बन डाइऑक्साइड क्योंकि उस वक्त प्रेजेंट ही नहीं थी, ग्रीन प्लांट्स भी प्रेजेंट नहीं थे, तो ऑब्वियसली यूवी रेडिएशंस और जो लाइटनिंग है यही पॉसिबल सोर्स ऑफ एनर्जी लगता है in primitive earth atmosphere. Okay, next question देखते हैं। Presence of NaCl in body fluid indicates that life originated in. ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा सिंपल है, just a question of common sense. अब जो लाइफ ओरिजिनेट हुई वो हम कहाँ मानते हैं कि वो ओशन में, हमने शुरू में ही डिस्कस किया कि प्रिमिटिव ओशन, ठीक है, वहाँ पर ये लाइफ ओरिजिनेट हुई थी। इसके अलावा अगर ये पता भी ना हो तो हम इसको थोड़ा सा समझ ही सकते हैं कि रेन वाटर लेक में तो लेक्स में क्या है, सोडियम क्लोराइड तो उतना अमाउंट में नहीं होता है, सॉल्ट सॉल्यूशन ये कैसे पॉसिबल हो सकता है, ऑल ऑफ द अबव भी नहीं होगा। तो इसका आंसर जो है वो प्रिमिटिव ओशन, जो पुराने ओशन थे वही हो सकता है, क्योंकि लाइफ तो वहीं पे ओरिजिनेट हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
Oldest rock is dated three billion years, three point eight billion years, four point nine billion years, five point seven billion years. तो जो ओल्डेस्ट रॉक है, जैसे यहाँ पर दो ऑप्शन तो बिल्कुल आ, आप कहो कि उनको आप एक्सक्लूड कर सकते हो, ठीक है। जैसे 4.9 billion year and 5.7 billion year. Origin of earth कब हुआ था? It was about approximate 4.6 billion years ago. तो ये दोनों ऑप्शन तो वैसे ही कट हो जाते हैं, जब अर्थ ही नहीं बनी थी तो रॉक्स कहाँ से बनेगी। उसके बाद रह गए दो ऑप्शन, थ्री बिलियन ईयर्स और 3.8 बिलियन ईयर्स। तो आप 3.8 बिलियन ईयर को आ, क्लिक करोगे, ठीक है। इसको आप या तो अगर आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है तो ज़रूर क्लिक करोगे, लेकिन अगर आपका ऑफलाइन टेस्ट है तो आप ओ एम आर शीट में ये वाले ऑप्शन को फिल करोगे। यहाँ पे क्या है, ओल्डेस्ट रॉक की बात हम evolution में क्यों कर रहे हैं? देखो, फॉसिल्स जब भी मिलते हैं तो वो कहाँ पे मिलते हैं? हमें बिटवीन द रॉक्स मिलते हैं। कौन से रॉक्स पे? सेडिमेंटेशन जो रॉक्स होती हैं, ठीक है, सेडिमेंट्री रॉक्स जो होती हैं उनके बीच में फॉसिल्स जो हैं वो दबे रह जाते हैं और with the course of time due to high pressure and temperature वो वैसे के वैसे ही रह जाते हैं, ऑर्गेनिक मटेरियल वहाँ से हट जाता है और बीच में जो फॉसिल है उसके कुछ इम्प्योरिटीज़ या डस्ट या कुछ और चीज़ें जो है वो भर जाती हैं, जिसकी वजह से हमें लगता है कि वो ऑर्गेनिज्म का पूरा का पूरा छाप जो है वो वहाँ पे पड़ गई है। और भी अलग-अलग तरह के फॉसिल जो हैं वो हमें देखने को मिलते हैं, लेकिन एक कॉमन सा फॉसिल यही है जो सेडिमेंट्री रॉक्स में कहीं दबा रह जाता है। तो अगर हम इन सेडिमेंट्री रॉक्स की एज का पता लगा लेते हैं तो ये फॉसिल कितना पुराना है इस बात का पता भी लगाया जा सकता है, ठीक है। तो इस बात का पता लगाने के लिए हम क्या करते हैं, इन रॉक्स की डेटिंग करते हैं, ठीक है। डेटिंग का मतलब कितनी पुरानी ये रॉक्स है, फॉसिल्स कितने पुराने हैं वो पता लगाना। तो अभी तक जो है हम इन रॉक्स की डेटिंग करने के लिए, इनकी एज को पता करने के लिए तीन मेथड्स का यूज़ करते हैं। जो पहला मेथड है उसको हम बोलते हैं radio active method, radio active method. और इस रेडियो एक्टिव मेथड में हम यूरेनियम जो रेडियो एक्टिव होता है या पोटाशियम जो रेडियो एक्टिव है या इसके अलावा कार्बन जो रेडियो एक्टिव है, इन तीन रेडियो एक्टिव डेटिंग रेडियो एक्टिव जो सॉरी डेटिंग मेथड्स हैं उनको हम यूज़ करते हैं, ठीक है, टेक्निक्स को यूज़ करते हैं। कौन कौन सी? Radioactive uranium, radioactive potassium और radioactive carbon dating method, ठीक है। इसके अलावा हम यूज़ करते हैं थर्मोल्यूमिनिसेंट मेथड। ये भी एक fossil की डेटिंग का मेथड है जिसको हम बोलते हैं thermo thermoluminescent thermoluminescent S C E N T method, thermoluminescent method. और एक और मेथड है जिसको हम बोलते हैं electron spin resonance method, E S R method, electron spin resonance method. तो तीन तरह के मेथड हैं, radioactive method, thermoluminescent method and electron spin resonance method. तो इन तीन टेक्निक्स की मदद से हम जो है रॉक्स की एज का पता लगाते हैं और अल्टीमेटली हमें fossil की एज का भी पता लग जाता है। तो this was all for today. I hope आपको क्वेश्चंस अच्छे लगे होंगे और डिस्कशन उससे भी ज़्यादा अच्छी लगी होगी। अगर ऐसा है तो ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते हैं। बहुत सारे आ, आप व्यूअर्स ऐसे हैं जो इस वीडियो को देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे। बेल आइकन को भी दबा दीजिए सब्सक्राइब करने के साथ साथ, ताकि जब भी नई वीडियो आए तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आप उन वीडियोस को मिस ना कर पाएँ। टीजीटी का एग्ज़ाम ज़रूर आएगा और जब उसकी नोटिफिकेशन निकलेगी उस वक्त केवल आपके पास रिवीजन करने का वक्त रहेगा, इतना वक्त नहीं होगा कि आप शुरू से हर एक चीज़ को पढ़ें, डिटेल से पढ़ें। तो बेटर है कि अभी थोड़ा-थोड़ा दो दो तीन तीन चार चार क्वेश्चंस के जो कॉन्सेप्ट हैं, टॉपिक्स हैं, उनको रोज़ हम क्लियर करें और यही कोशिश मैं रोज़ यहाँ पर आपके लिए लेकर आ रही हूँ। आप ज़रूर इन क्वेश्चंस को और इनकी डिटेल्स को अपनी नोटबुक पे नोट करके रखा कीजिए और इनको बार-बार रिवाइज़ करते रहिए ताकि जब नोटिफिकेशन आए तो आप सिर्फ रिवीजन करें और आपकी तैयारी एकदम बढ़िया से हो जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।